नमस्कार दोस्तों, आदियोगी हेल्थ केयर पे आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो हम आँख की एक ऐसी समस्या के बारे में बात करने वाले हैं जो कि हर किसी को होती है, बच्चे, बूढ़े, जवान। हम बात करने वाले हैं आँख में होने वाली फुंसी, जिसे हम बिलनी, गुहेरी, अंजनहारी कहते हैं। मेडिकल टर्म में इसे stye कहते हैं। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे यह क्यों होती है तथा Acupressure में इसका क्या ट्रीटमेंट है। आई लैसेस के बेस में एक ग्लैंड होती है जिसको हम सेबेशियस ग्लैंड कहते हैं। हिंदी में इसको वसामय ग्रंथि भी कहा जाता है। इसका काम क्या होता है? ये ग्लैंड ऑयल सिक्रीट करती है जो कि लुब्रिकेशन का काम करता है। जो हमारी आंखें बंद होती है वह खुलती है, मतलब पलक झपकती है वह खुलती है, इतने में ही ये लुब्रिकेशन आँख में प्रोवाइड हो जाता है। अगर ये लुब्रिकेशन सही रूप से प्रोवाइड ना हो तो उसके कारण हमारी आँख में रेडनेस, ड्राइनेस, चुभना, ये समस्याएं आएंगी। इसको हम एक एग्जांपल से समझते हैं। अगर हम दो से तीन मिनट लगातार अपनी आंखें खुली रखने का कोशिश करें तो हमारी आंखें सूख जाती है। हवा जब आती है फिर चुभने लग जाती है, फिर इतने में हम आंखें बंद करते हैं, आँख से एकदम पानी आता है, ध्यान दिया होगा। फिर चार पांच बार हम आंखें खोलते बंद करते हैं, वो लुब्रिकेशन वहाँ प्रोवाइड होता है और हमारी आंखों में एकदम ठंडक अच्छा महसूस होता है। ये सेबेशियस ग्लैंड ये लुब्रिकेशन प्रोवाइड करती है। अगर इस ग्लैंड में ब्लॉकेज आ जाए तो क्या होगा? ये ग्लैंड कंटिन्यू ऑयल बनाती रहेगी, उस ब्लॉकेज के कारण वहाँ पर पस भर जाएगा, फिर वहाँ पर इन्फेक्शन हो जाएगा, फिर वहाँ पर लंप बन जाएगा दो से तीन दिन के अंदर। ये लंप रेड होती है, उसके एक भाग पर येलो स्पॉट हो जाता है, इसे ही हम stye कहते हैं। ये दिखती तो छोटी सी है लेकिन इसका बेस अंदर तक बहुत बड़ा होता है। कई बार ये stye बहुत बड़ी भी होती है। इसके अंदर से एक स्टिकी डिस्चार्ज होता है। कई बार ये भी देखा गया है कि ये हमारी आंखों की ऊपर वाली पलक पे आ जाती है, जिससे कि हमारी आंखों पे वजन आता है और ये आंखें गिरने लग जाती है और आंखें आधी खुलती है या फिर बहुत कम खुल पाती है, वो भी stye का ही रूप होता है। इसके कारण क्या है? सबसे पहला है staphylococci इन्फेक्शन। ये आँख का एक इन्फेक्शन होता है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन, उसके कारण ये होता है। दूसरा है एक्सपायरी डेट के मेकअप यूज़ करना, धूल मिट्टी, डैंड्रफ के कारण। डैंड्रफ जब होता है तो कई बार वो आँखों में आ जाता है, उसके कारण भी हो जाता है। स्किन प्रॉब्लम के कारण, डाइट गलत लेने के कारण, कॉन्स्टिपेशन के कारण, विटामिन ए और विटामिन डी की कमी के कारण भी ये स्टाई हो जाती है। इसके सिम्टम्स: आँखों में चुभन लगना, आँखें भारी भारी होना, आँखों में जलन लगना, आँखों में ऐसे लगना कुछ रड़क रहा है, आँखों से पानी लगातार आना। ट्रीटमेंट के लिए करना क्या आपको, अगर ये स्टाई आपकी लेफ़्ट आइज़ में है तो आपको लेफ़्ट हैंड लेना है, और अगर राइट आइज़ में है तो राइट साइड आपको ट्रीटमेंट देना है। आपको सिंगल एक पॉइंट यूज़ करना है जिसका नाम है एस आई सेवन। इसको आपको सीडेट करना है। इसकी लोकेशन क्या है, आपको ये इंडेक्स फिंगर में ये मिडल फिंगर की तरफ मिलेगा। ये जो आपका जॉइंट आता है, इस जॉइंट से थोड़ा सा नीचे जाएंगे, जो ये पॉइंट आता है यहाँ पे एस आई सेवन। इसको करना क्या आपको, इसको आपको सीडेट करना है। मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था, मैग्नेट होता है, एक तरफ येलो होता है, एक, एक तरफ येलो होता है और एक तरफ वाइट होता है। तो आपको येलो तरफ मैग्नेट जो ऊपर हो वो लगाना है ऐसे। आपको ये रात को लगा के छोड़ देना है, सुबह तक आपकी ये स्टाई ठीक हो जाएगी। अगर ये स्टाई आपकी आंखों के नीचे है जस्ट, तो आपको पॉइंट लेना है एस टी फोर्टी फाइव। ये पॉइंट आता है यहाँ पे। इसको आप मेथी का दाना भी लगा सकते हैं इस पॉइंट पे। इसको लगाना है, ऐसे छोड़ देना है। अगर ये स्टाई आपकी आँख के अंदर नाक की तरफ है तो इसमें लेना है आपको पॉइंट यू बी सिक्सटी सेवन, जो कि आपकी स्मॉल फिंगर पे आता है। इस पे भी आपको मेथी का दाना लगा सकते हैं। अगर ये आपकी आँख में साइड में है तो आपको लेना है गोल ब्लैडर का पॉइंट जी बी फोर्टी फोर, जो कि यहाँ पे आता है। इस पे भी मेथी का दाना लगा दीजिए और इन पॉइंटों पे आप प्रेशर देते रहिए, इससे भी आपको इसमें आराम मिल जाएगा। दोस्तों, अगर आपको यह मेरी वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।